Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे ऑपरेशन ऑन rational numbers कि rational numbers में addition, subtraction, multiplication and division ये किस तरीके से किए जाते हैं, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए addition seven upon nine plus minus eleven upon nine. जब भी रेशनल फ्रैक्शंस के फॉर्म में हो और addition करना हो तो आपको दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है, ठीक है। सबसे पहली बात, डिनोमिनेटर में अगर आपके नेगेटिव साइन है तो उसे आप क्या करो, पॉजिटिव में कन्वर्ट करो और उसके बाद में उसे सॉल्व करो, फर्स्ट बात, ठीक है। सेकंड, जब भी हमारे पास में दो साइन एक साथ होंगे, ठीक है, उनको एक साइन बनाओ। अब सिंबल नॉलेज आपको पता होनी चाहिए, यहाँ पर मैं आपके सामने लिख लेता हूँ एक बार सिंबल नॉलेज। देखिए प्लस और प्लस क्या होता है हमारा, प्लस होता है। प्लस माइनस क्या होगा हमारा, माइनस होगा। माइनस प्लस हमारा क्या होगा, माइनस होगा। और माइनस माइनस क्या होगा हमारा, प्लस होगा। क्लियर है। तो जब भी हमारे डिफरेंट साइन आएंगे, ये बात ध्यान रखना, जब भी हमारे डिफरेंट साइन आए मतलब एक प्लस एक माइनस, तो हमेशा हमारा माइनस बनेगा। और जब हमारे सेम साइन आएंगे, सेम मतलब प्लस प्लस या माइनस माइनस, तो हमारा प्लस बनेगा। बस ये याद रखना, डिफरेंट साइन आए तो माइनस एंड सेम साइन आए तो प्लस, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पर, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास में सेवन अपॉन नाइन है, फिर प्लस है, फिर माइनस इलेवन अपॉन नाइन है। यहाँ पर सबसे पहले देखिए डिनोमिनेटर में कोई सिंबल है क्या, डिनोमिनेटर में नेगेटिव सिंबल है या नहीं है? नहीं है। आप कहोगे नहीं है सर, नेगेटिव साइन तो यहाँ पर नहीं है, तो हमें रिक्वायरमेंट नहीं है पॉजिटिव कन्वर्ट करने की। तो यहाँ पर बस सिंपली हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पर सेवन अपॉन नाइन है हमारे पास में, फिर देखो प्लस, फिर माइनस इलेवन अपॉन नाइन है। तो हमें क्या करना होगा, इन दोनों साइन की जगह देखो ये प्लस आया और फिर माइनस आया, दो साइन जब भी आएंगे तो इसे कन्वर्ट करना होगा हमें एक साइन के अंदर, ठीक है। तो प्लस और माइनस क्या होता है हमें पता है, डिफरेंट साइन आते हैं तो हमेशा क्या आता है हमारा, माइनस आता है। तो हमारा क्या हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। मतलब हम प्लस और माइनस दो साइन की जगह हम एक साइन लिख सकते हैं माइनस, ठीक है। फिर क्या है हमारे पास में इलेवन, अब देखो ये इलेवन हो गया, यहाँ पर माइनस मत लिखना, माइनस इलेवन अपॉन नाइन। अब ये इलेवन हो गया तो यहाँ पर लिखेंगे हम इलेवन अपॉन नाइन, सिंपल, ठीक है। चलिए अब हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पर अगर हम देखें तो एलसीएम क्या आएगा, नाइन और नाइन का एलसीएम नाइन ही आएगा, ठीक है। तो हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। सेवन माइनस, जब भी डिनोमिनेटर हमारे सेम होते हैं ना, तो आप क्या करो, सिंपल डिनोमिनेटर को नोट कर लो, नाइन लिख लिया हमने, और सेवन माइनस इलेवन कर लो। सेवन माइनस इलेवन क्या होता है, तो देखो सेवन माइनस इलेवन अगर हम करें तो ये तो प्लस का है, ये माइनस का है। आपको पता है प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है। तो इनमें जो कैलकुलेशन परफॉर्म की जाएगी वो किसकी की जाएगी, माइनस की। सबसे पहली बात कैलकुलेशन की होती है, फिर सिंबल की होगी। तो यहाँ पर देखा हमने प्लस और माइनस, प्लस माइनस होता है हमारा माइनस, मतलब जो कैलकुलेशन इसमें परफॉर्म की जाएगी वो माइनस की की जाएगी। तो सेवन और इलेवन, मतलब इलेवन में से अगर सेवन लेस करें तो फोर आएगा, सिंपल। और अब साइन की बात करते हैं, साइन कौन सा आएगा, देखो जो वैल्यू बड़ी होगी, यहाँ पर सेवन बड़ा है या इलेवन बड़ा है, इलेवन बड़ा है, और इलेवन के आगे कौन सा साइन है, माइनस साइन है, तो हम लगा सकते हैं माइनस। तो माइनस का फोर अपॉन नाइन इसका क्या होगा हमारा आंसर होगा, सिंपल।
क्लियर बात? चलिए आगे बढ़ते हैं, ये वाला क्वेश्चन लेते हैं। देखिए addition करना है इसके अंदर eight upon minus eleven plus three upon eleven. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें हमारे पास में डिनोमिनेटर के अंदर नेगेटिव साइन है। सबसे पहले इसे आप कन्वर्ट करो पॉजिटिव में, तो एट अपॉन माइनस इलेवन को हम क्या लिख सकते हैं, minus eight upon positive eleven. ठीक है, डिनोमिनेटर में जब भी नेगेटिव साइन होता है उसको न्यूमरेटर में ले जाओ और बस लिख दो सिंपल। तो एट अपॉन माइनस इलेवन को हमने क्या करा, माइनस एट अपॉन इलेवन लिखा, और फिर क्या है हमारे पास में प्लस है, और फिर क्या है हमारे पास में थ्री अपॉन इलेवन है। ठीक है, चलिए और आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर तो ए की साइन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। तो अब डिनोमिनेटर में ए की वैल्यू है, पहली बात तो 11 ही है, तो 11 हमने नोट किया। अब बताइए माइनस एट प्लस थ्री कितना होता है, तो आप कहोगे sir minus eight plus three minus plus minus होता है, मतलब इन दोनों में जो कैलकुलेशन परफॉर्म की जाएगी वो माइनस की की जाएगी। एट में से थ्री लेस करेंगे कितना आएगा, फाइव आएगा। अब बात करते हैं सिंबल की, तो सिंबल कौन सा आएगा यहाँ पर, जो वैल्यू बड़ी होगी एट और थ्री के अंदर जो बड़ा कौन है, आप कहोगे एट बड़ा है, एट के आगे कौन सा साइन लगा हुआ है, माइनस लगा हुआ है, इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, माइनस आएगा। तो हम कह सकते हैं माइनस फाइव अपॉन इलेवन। कोई परेशानी? चलिए तो addition हमारा कंप्लीट। अब subtraction की बारी कर लेते हैं। subtraction में देखो आपके पास में क्वेश्चन ऐसा आता है, minus eight upon nine from minus three upon five, ऐसे बोला जाएगा आपको subtract minus eight upon nine from minus three upon five. इसका मतलब क्या है कि subtraction जब भी आपको करना है तो minus eight upon nine from minus three upon five लिखा हुआ है ना, तो माइनस थ्री अपॉन फाइव मतलब माइनस थ्री अपॉन फाइव में से minus eight upon nine less करना है। तो यहाँ पर स्टूडेंट गलती करता है, वो करता है minus eight upon nine minus minus three upon five लिखकर। ठीक है, पहले माइनस थ्री अपॉन फाइव आएगा, ये बात ध्यान रखना है यहाँ पर, क्योंकि इसमें से इसको माइनस करना है। ठीक है, तो subtraction वाले केस में ध्यान रखना माइनस थ्री अपॉन फाइव, इसमें से अपने को माइनस करना है, सब्ट्रैक्ट करना minus eight upon nine, minus eight upon nine. देखिए मैंने इसको ब्रैकेट में क्यों रखा, क्योंकि दोनों साइन साथ में आ रहे हैं, इसलिए मैंने इसको ब्रैकेट में रख दिया जिससे कि थोड़ा ठीक रहे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर माइनस और माइनस हमेशा ध्यान रखना, जब भी दो साइन होंगे तो उनको एक साइन में कन्वर्ट करना है, जैसा कि हमने यहाँ पर किया था। तो माइनस माइनस क्या होता है हमारा, प्लस होता है। तो हम क्या कर लेंगे, इसको कन्वर्ट करके हम लिख सकते हैं यहाँ पर, एक मिनट, हम इसको कन्वर्ट करके यहाँ पर लिख लेता हूं मैं, क्या कर लेंगे, माइनस माइनस होगा हमारा प्लस। ठीक है, तो हम इसे लिख लेंगे माइनस थ्री अपॉन फाइव, और ये माइनस माइनस कन्वर्ट होकर हमारा हो गया प्लस, एंड ये हो गया हमारा एट अपॉन नाइन। ठीक है, चलिए अब इसे और सॉल्व कर लेते हैं। देखो minus three upon five plus eight upon nine, यहाँ पर हम देख रहे हैं डिनोमिनेटर में फाइव है, डिनोमिनेटर में नाइन है। फाइव और नाइन का हमें एलसीएम लेना होगा क्योंकि डिनोमिनेटर यहाँ पर डिफरेंट है। अभी addition वाले केस में डिनोमिनेटर हमारे सेम थे, तो यहाँ पर एलसीएम खुद ही आएगा नाइन, एंड फिर डायरेक्टली सॉल्व हो सकता है यहाँ पर, बट यहाँ पर डायरेक्टली सॉल्व नहीं कर सकते। यहाँ पर हमें सबसे पहले एलसीएम लेना होगा, तो फाइव और नाइन का एलसीएम क्या होगा, फाइव और नाइन का एलसीएम होता है फोर्टी फाइव। तो हमने क्या करा, फोर्टी फाइव को एलसीएम के फॉर्म में लिख लिया। ठीक है, अब देखिए फोर्टी फाइव को पहले फाइव से डिवाइड करना है, तो फोर्टी फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे, कितने टाइम्स जाएगा, नाइन टाइम्स। फिर नाइन को मल्टीप्लाई करना होता है माइनस थ्री से, तो नाइन को मल्टीप्लाई करते हैं माइनस थ्री से, तो माइनस का ट्वेंटी सेवन।
ठीक है, फिर देखो बीच में यहाँ पर क्या है, प्लस है, तो हम प्लस नोट कर लेते हैं। फिर देखिए 45 को 9 से, अब इस वाले fraction की बारी है ना, तो 45 को 9 से डिवाइड करेंगे कितने टाइम्स आएगा, 5 टाइम्स, एंड 5 को मल्टीप्लाई करेंगे इसके न्यूमरेटर मतलब 8 से, तो 8 5 जा 40। ठीक है, अब देखिए माइनस का 27 प्लस का 40, ये सॉल्व हो जाएगा, तो माइनस ट्वेंटी सेवन प्लस 40 कितना होगा बताओ, तो माइनस प्लस कितना होता है हमारा, माइनस प्लस होता है हमारा माइनस, मतलब 40 में से 27 को क्या करना होगा हमें, माइनस करना होगा, तो 40 में से 27 माइनस करेंगे 13 आएगा। अब बात करते हैं साइन की, साइन कौन सा आएगा, तो यहाँ पर जो बड़ी वैल्यू है 40 बड़ा है, 40 के आगे प्लस साइन लगा हुआ है, इसका मतलब प्लस 13 आएगा, तो हम लिख सकते हैं plus thirteen divided by forty five. Clear है, ये इसका क्या होगा हमारा आंसर होगा। चलिए subtraction कंप्लीट, एंड ये सेकंड पार्ट कर लेते हैं subtraction का, तो इसमें भी हम क्या करेंगे, minus thirty two divided by thirteen from minus six upon five, तो पहले माइनस सिक्स अपॉन फाइव लिखेंगे, फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे इसमें से माइनस का थर्टी टू अपॉन थर्टीन। ठीक है, दो साइन एक साथ आ रहे हैं, हम इसे ब्रैकेट में रख लेते हैं। अब हम इसे क्या कर सकते हैं, आपको पता है जब भी दो साइन आते हैं तो उसको एक साइन में कन्वर्ट करना होता है, तो minus six upon five and minus minus होता है हमारा प्लस, एंड ये हो गया हमारा थर्टी टू अपॉन थर्टीन। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पर 5 और 13 का एलसीएम लेना होगा, डिनोमिनेटर डिफरेंट है इसलिए, तो 5 और 13 का एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा हमारा 65, तो हम लिख लेते हैं यहाँ पर डिनोमिनेटर में 65। अब 5 को 65 को डिवाइड करेंगे 5 से कितने टाइम्स आएगा, 13 टाइम्स, 13 इंटू सिक्स करेंगे तो 13 सिक्स जाए कितना होता है 78। ठीक है, तो माइनस का 78। ठीक है, फिर देखिए 65 को 13 से डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम्स आएगा, 5 टाइम्स, और 5 को मल्टीप्लाई करेंगे 32 से तो कितना आएगा, 32 इंटू फाइव कर लीजिए, फाइव टू या टेन, फाइव थ्री या फिफ्टीन, सिक्सटीन। ठीक है, तो 160 प्लस का 160, कोई परेशानी बताओ, ठीक है, कोई नहीं है ना। अब देखो minus seventy eight plus one sixty को अगर हम सॉल्व करें, minus seventy eight plus one sixty को अगर हम सॉल्व करें तो यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस है, माइनस प्लस क्या होता है हमारा माइनस, इसका मतलब है कि इन दोनों के अंदर कैलकुलेशन माइनस की परफॉर्म की जाएगी। 160 में से अगर हम 78 को लेस करें तो कितना आता है हमारा 82 आता है। क्लियर है। अब यहाँ पर जो साइन की बारी है तो साइन में क्या आएगा बताओ, 160 हमारा बड़ा है, साइन प्लस लगा हुआ है तो प्लस 82 आएगा, तो सिंपल हम कह सकते हैं 82 अपॉन 65 इसका क्या होगा हमारा आंसर होगा। ठीक है, चलिए तो हमारा subtraction भी कंप्लीट हो गया। अब देखिए यहाँ पर multiplication की बारी, अब multiplication हम करेंगे तो multiplication कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर अगर जो चीज़ रिड्यूस हो रही है तो उसको रिड्यूस कर लीजिए, और नहीं हो रहा है तो फिर सिंपली इसे मल्टीप्लाई कर लिए। तो यहाँ पर देखो कोई रिड्यूस होने वाली बात है क्या, यहाँ पर ऊपर से नीचे कुछ कट रहा है न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर या डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर, तो आप कहोगे नहीं कुछ भी रिड्यूस नहीं हो रहा है। रिड्यूस नहीं हो रहा है इसका मतलब है कि आप सिंपली क्या करिए, इसे मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो यहाँ पर देखो माइनस फिफ्टीन अपॉन फोर लिखा हुआ है, उसको मल्टीप्लाई करना है माइनस थ्री अपॉन एट से। कैसे करेंगे मल्टीप्लाई? न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करते हैं, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करते हैं। तो न्यूमरेटर देखो मैं यहाँ पर माइनस फिफ्टीन है, यहाँ पर माइनस थ्री है, तो माइनस फिफ्टीन को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। अब ध्यान रखना है आपको, multiplication में जब भी हो तो साइन देखो माइनस माइनस क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई होके प्लस हो जाता है, ध्यान रखना। तो माइनस माइनस क्या होगा हमारा, प्लस होगा। तो फिफ्टीन इंटू थ्री कितना हो जाएगा हमारा, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव होता है, और माइनस साइन माइनस से मल्टीप्लाई होके प्लस का हो गया, तो ये प्लस का 45 ही रहेगा, ध्यान रखना। फिर डिनोमिनेटर की बारी फोर इंटू एट अगर हम करें, दोनों प्लस के हैं, फोर इंटू एट कितना होता है हमारा, थर्टी टू होता है, तो forty five upon thirty two इसका आंसर होगा, सिंपल। ठीक है, चलिए इस वाले में आ जाते हैं। अब देखो यहाँ पर क्या है हमारे पास में थर्टीन अपॉन सिक्स है, इसको मल्टीप्लाई करना है हमें minus eighteen upon ninety one. देखते हैं यहाँ पर कोई रिड्यूस हो रहा है क्या, ऊपर से नीचे, न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर या डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर। तो हमने देखा ये थर्टीन से रिड्यूस हो रहा है नाइन्टी वन, थर्टीन वन जा थर्टी वन, थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन। ठीक है, और भी रिड्यूस हो रहा है, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन। अब देखिए यहाँ पर अब कुछ रिड्यूस हो रहा है नहीं, जितना रिड्यूस हो सके उतना रिड्यूस कर लीजिए। यहाँ पर वन है, यहाँ पर थ्री है, थ्री नहीं है यहाँ पर, देखना ये माइनस भी है यहाँ पर, तो ध्यान रखना वन इंटू माइनस थ्री कितना होगा, वन इंटू माइनस थ्री होगा माइनस का थ्री, एंड यहाँ पर वन है, यहाँ पर सेवन, वन इंटू सेवन कितना होगा सेवन, तो माइनस का थ्री अपॉन सेवन इसका क्या होगा आंसर। तो multiplication में सिंपली कुछ नहीं है, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करना होता है, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करना होता है। अगर कोई वैल्यू रिड्यूस हो रही है न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर या डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर, तो उसे आप डिवाइड रिड्यूस कर सकते हो। ठीक है, चलिए अब division देखते हैं। यहाँ पर division के लिए आपको सिंपली क्या करना है, डिवाइड को multiplication में चेंज करना है। जब भी आपको डिवाइड साइन दिखेगा fraction के अंदर, रेशनल नंबर्स के अंदर, तो डिवाइड को आप क्या करिए, multiplication में चेंज कर दीजिए, सिंपल। ठीक है, जब भी आप डिवाइड को multiplication में चेंज करेंगे तो एक बात ध्यान रखनी है, जो नेक्स्ट वाली वैल्यू है वो क्या हो जाएगी हमारी, रेसिप्रोकल हो जाएगी। ये बात ध्यान रखनी है, रेसिप्रोकल हो जाएगी। कैसे रेसिप्रोकल होगी, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर माइनस एट है divided by minus seven upon sixteen है, तो यहाँ पर देखो माइनस एट है, इसको डिवाइड को मैं जैसे ही multiplication में चेंज करूंगा तो multiplication में चेंज करने के बाद में ये माइनस सेवन अपॉन सिक्सटीन हमारा रेसिप्रोकल होकर हमारा क्या हो जाएगा, सिक्सटीन अपॉन माइनस सेवन हो जाएगा। बात क्लियर है, सिक्सटीन अपॉन माइनस सेवन हो जाएगा। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए आपने इसको रेसिप्रोकल कर दिया। अब मैंने आपको बताया था कि रेशनल नंबर जब भी, जो फ्रैक्शंस होते हैं यहाँ पर आपको नेगेटिव साइन का ध्यान रखना है। नेगेटिव साइन कभी भी हमारा नहीं होगा, कहाँ पर, कहाँ पर नहीं होगा नेगेटिव साइन, हमारा डिनोमिनेटर में। तो डिनोमिनेटर में नहीं है तो फिर आप इसको न्यूमरेटर में ले जाइए, तो माइनस एट multiplication में माइनस सिक्सटीन अपॉन हम सेवन कह सकते हैं। ठीक है, बस इस माइनस को हम ऊपर ले गए, सिंपल। अब देखो यहाँ पर माइनस को, माइनस एट को माइनस सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पता है माइनस माइनस क्या हो जाएगा हमारा, प्लस हो जाएगा, है ना। माइनस मल्टीप्लाई होता है माइनस से तो प्लस हो जाता है, और एट इंटू सिक्सटीन कितना होता है, सिक्सटीन को एट से मल्टीप्लाई कर लो, आठ छः अड़तालीस, आठ एकम आठ, आठ चार बारह, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस होते हैं वैसे भी, तो वन ट्वेंटी एट हम कह सकते हैं। और यहाँ पर नीचे देखो, यहाँ पर माइनस एट के नीचे क्या होगा डिनोमिनेटर, सिंपल डिफॉल्ट होगा हमारा वन, बाय डिफॉल्ट वन ही होगा, कुछ भी नहीं है तो वन है। और सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो सेवन आएगा, सिंपल, ठीक है। तो one twenty eight upon seven इसका क्या होगा हमारा आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखो ये वाला क्वेश्चन है minus sixteen upon thirty five, तो यहाँ पर देखते हैं minus sixteen upon thirty five. अब देखो इसको डिवाइड को हमें कन्वर्ट करना होगा multiplication में। जब भी डिवाइड आए मल्टीप्लाई में चेंज करो, और मल्टीप्लाई में चेंज करने के बाद में ये जो नेक्स्ट वाली वैल्यू है ये क्या हो जाएगी हमारी रेसिप्रोकल, मतलब हम इसको कह सकते हैं फोर्टीन अपॉन माइनस फिफ्टीन, ठीक है। लेकिन यहाँ पर नेगेटिव है नीचे डिनोमिनेटर में, तो इसे हमें कन्वर्ट करना होगा थोड़ा, तो minus sixteen upon thirty five तो है ही, है ना। और इसको फोर्टीन अपॉन माइनस फिफ्टीन को हम लिखेंगे माइनस का fourteen upon fifteen positive, clear है। चलिए अब इसे देखो रिड्यूस करो, अगर कोई रिड्यूस हो रहा है तो आप रिड्यूस करने की कोशिश करो, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कि यहाँ पर कुछ रिड्यूस हो रहा है। रिड्यूस नहीं हो रहा है तो आप सिंपली मल्टीप्लाई करो, तो माइनस माइनस तो क्या हो जाएगा हमारा प्लस हो जाएगा, एंड सिक्सटीन इंटू फोर्टीन कर लीजिए यहाँ पर, तो अपन कर लेते हैं यहाँ पर कैलकुलेशन, है ना, इतना स्पेस बाकी है अपने पास में, तो फोर्टीन और सिक्सटीन, सोलह चौक चौंसठ, सोलह एकम सोलह, सोलह और छः बाईस, दो सौ चौबीस, ठीक है। और थर्टी फाइव इंटू फिफ्टीन भी कर लेते हैं, चलो यहाँ पर थर्टी फाइव इंटू फिफ्टीन, पंद्रह पाँच पिछहत्तर, पंद्रह तिया पैंतालीस, और ये हो जाएगा हमारा बावन, फाइव ट्वेंटी फाइव। तो इसका आंसर जो आएगा plus two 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 twenty four divided by five twenty five. इस तरीके से हमारे को इन क्वेश्चंस को करना होता है। तो जितने भी ऑपरेशंस होते हैं रेशनल नंबर्स के ऊपर, addition, subtraction, multiplication, division, हमने ये चारों के चारों डिस्कस कर लिए, इन्हीं के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। तो रेशनल नंबर्स के ऊपर ऑपरेशंस आपको आने चाहिए, ये एक बेसिक होते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.